दोस्तों आपका स्वागति आज के इस नए वीडियो में आज हमारे सामने किया कि मुस्ट डिमांडिट कॉम्पेक्ट एस्यू किया सोनेट काफे अट्रेक्टिव लुक्स के सते कार आती है आपको इस कार में बहुत ही बढ़िया स्पेस मिलता है रिफाइन इंजिन के साथ ये कार भोथ ही बढ़िया परफॉर्मंस देती है किया सोनेट के मेन कॉम्पेटिटर्स है हुंडा इवेन्यू महिंद्रा 3100 इसके साथ ही मारती सुजुकी ब्रेजर टोयोटा अर्बन क्रूजर टाइजर टाटा निक्सॉन दोस्तों आज किस वीड अवेलेबल है 34 वेरियंट्स और सब वेरियंट में बेसफेरेंट है स्ोनेट एस्टी 1.2 पेट्रोल यव्त बेस वेरियंट की, एक्स वार्म पराइस है 7.99 लाक रुपीज इस लाइनप का तॉप वेरियंट है स्वेरेंट एक्स लाइन 1.5 डिजल 80 टॉप वेरियंट की, ए कार अवेलेबल है, स्क्रिन के ओपर में इस कार का ग्लैसीर वाइट परल कलर देख रहे हैं, जो की बहुत ही बढ़िया और अट्रेक्टिव लगता है, फ्रंट में किया का लोगो ब्लैक कलर में ग्रिल मिलता है, हैलोजन हेडलाइट्स के साथ ये कार आती है, टर्न इंडिके फ्रंट में मिलता है मैक पर्शन स्ट्रक्ट विद कोईल स्प्रिंग सस्पेंशन, रियर में मिलता है कबल टॉर्शन विम एक्सले विद कोईल स्प्रिंग सस्पेंशन, फ्रंट में डिस्क प्रेक रियर में ड्रम ब्रेक मिलता है, टर्न इंडिकेटर्स, बॉडी कलर्ड ओ पोर नृपों फी एम्स, विंडोज के कंट्रोल, डॉर के उपर hard finish मिलती है बॉतल होल्डर के लिए जगा आपको यहा पर मिलती है बहुत ही बड़िया स्पेस आपको इस कार मिलता है, स्टेरिंग के उपर किया का लोकों मिलता है, light के कंट्रोल मैन्यूल कीज के साथ ये वेरियंट आता है, ट्रेक्शन स्फीज, एटो अनॉफ स्फीज, हेडलाइट हैट एडजिस्टर, AC वेंट्स के डिजन का फिस्टाइलीश और अट्रेक्टिव लगती है, स्टेरिंग मांटेड कंट्रोल के साथ ये कार आती है, दोस्तों अब हम बात करने वाली इस कार के इंस्ट्रुमेंटेशन के बारे में, डिज्टल अनलोग इंस्टूमेंट क्लस्टर आपको इस कार मिलता है, इलेक्ट्रोनिक ट्रूट्रिप्स के साथ ट्रिपमेटर मिलता है, एवरेज फ्यूल कंजम्शन डिस्टन्स टू एम्टी के साथ ये कारात है, प्लॉक डिज्टल मिलती है, इसके साथ ही आपको इस कार में लो फ्यूल लेवल वर्निंग, डोर अजर वर्निंग, गियर इंडिकेटर, टैकोमेटर अनलोग मिलता है, टायर प्रेशर मॉनिटर शिस्टीम, यूजर सेटिंग्स, एकुमेलेटर इन्फोर्मेशन, बहुत सारे सेटिंग्स आपको इहाँ पर मिलते है, स्टेरिंग माउंटेड कंट्रोल्स का यूज़ करके हम इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर अपरेट कर सकते है, स्टेरिंग की डिजाइन हम स्टेरिंग के उपर देख रहे काफ़ है, अट्रेक्टर स्टेरिंग विल आपको इस कार मिलता है, स्टेरिंग माउंटेड कंट्रोल्स, स्टेरिंग के उपर किया का लोगो मिलता है, silver element steering के उपर मिलता है steering adjustment tilt वाली मिलती है telescopic adjustment आपको इस variant में नहीं मिलती है steering के right side को light के controls left side को wiper के controls मिलते है इस variant में infotainment system नहीं मिलती है showroom से aftermarket आप वो लगवा सकते है hazard light का button AC fan के controls manual air condition आपको इस car मिलता है AC vents के design का आफ इस टाइलिश लगती है AC के control screen के उपर देख रहे थे mobile लगने के लिए जगा आपको उपर और नीचे मिलती है preload का charging socket USB type auxiliary port dummy port भे आपको यहापर मिलता है mobile लगने के लिए बहुत ही बढ़िया जगा मिलती है manual transmission के साथ यह काराती है reverse gear डालती rear parking sensors एक्टिएट हो जाते है twin cup folder mechanical parking brake driver armrest driver armrest और storage मिलता है rear AC vents car में आपको fabric और लेदर के sit मिलते है काफे comfortable sitting के साथ यह काराती है grab handle internal door handle windows के control door के उपर hard finish मिलती है bottle holder के लिए जगा car के future finish बहुत ही बढ़िया है glow box में आपकुछ documents वगेरा रख सकते है co passenger side sun visor के उपर आपको airbags के instructions लिके होए मिलते है sunroop के साथ यह काराती electronically adjustable sunroop आपको इस कार मिलता है sunglass holder manual IRVM सापको इस कार मिलते है driver side sun visor भी normal मिलता है six way manually adjustable driver seat और front passenger seat के साथ यह काराती है दोस्तो अब हम चलने वाली इस कार के rear seats के उर देखने वाले rear seats के उपर आप कितना space मिलता है कितना comfort मिलता है और leg room कितनी मिलती है कार के interiors काफी stylish और attractive लगते है single tone black color में आपको पूरे interiors मिलते है कार की side profile और rear profile हम screen के उपर देख रहे है काफी attractive looks आपको इस कार मिलते है rear में halogen tail lights मिलती है अब हम चलने वाली इस कार के rear seats के उर कार की rear sitting हम screen के उपर देख रहे है काफी comfortable setting के साथ एक कार आते है बहुत ही बड़िया space मिलता है internal door handle, door के उपर hard finish मिलती है rear में manual adjustable windows मिलते है नीचे bottle holder के लिए जगा मिलती है screen के उपर में इस कार के dashboard के design देख रहे है काफी attractive dashboard आपको इस कार मिलता है infotainment system और US parking camera आपको एक्सेसरीज में लगवाना पड़ेंगा बहुत ही बड़िया बूट स्पेस के साथ एक आ रहाते है rear AC vents mobile रखने के लिए जगा USB type charging ports rear reading lamp grab handle internal door handle door के उपर hard finish मिलते है manual windows adjustment, bottle holder के लिए जगा car के sitting काफी comfortable है seatbelt anchor points rear में fix headrest मिलते है, front में adjustable headrest मिलते है boot space rear seat हम fully fold कर सकते है dashboard की design काफी stylish और attractive लगते है दोस्तों अब हम चलने वाली इस car के rear के और देखने वाले है rear की looks केसे लगते है आपको इस car में कितना boot space मिलता है car के length है 3.995 meters width है 1.790 meters height है 1.61 meters wheel base है 2.5 meters car के rear profile काफी attractive लगती है halogen tail lights के साथ ये कार आती है roof mounted antenna stop lights आपको इस variant में rear defogger और rear wiper नहीं मिलता है tail lights, turn indicators sonnet की badging Kia का logo rear parking sensors, rear reflector number plate के लिए जगा, number plate light बहुत ही बढ़िया ground clearance के साथ ये कार आती है exhaust pipe आपको इस car में 5 doors मिलते है 5 लोग इस car में आराम से बैट सकते है अब हम चलने वाली इस car के boot space के और car के interior से हम rear से देख रहे काफी attractive interior के साथ ये कार आती है बहुत ही बढ़िया boot space मिलता है grocery bag hang करने के लिए hook first aid kit advance warning triangles आपको इस car में 385 लीटर का बहुत ही बढ़िया boot space मिलता है spare wheel mechanical jack के साथ ये कार आती है screen के ओपर हम इस car के spare wheel की size देख रहे है 195 by 65 R15 का spare wheel आपको इस car मिलता है किया sonet की fuel tank capacity 45 liters की है locking के arrangement door handle unlock का button locking के arrangement door support करने के लिए mechanism मिलता है कार की rear profile का फिस्टाइल इस और attractive लगती है दोस्तों अब हम बात करने वाले इस car के braking और traction के बारे में anti-lock braking system electronic brake distribution system brake assistance के साथ ये कार आती है कार के dashboard की design हम screen के उपर देख रहे है काफ़ attractive interior साब को इस car मिलते है bonnet open करने के लिए lever fuel lid opener electronic stability program hill hold control system आपको इस car मिलती है अब हम चलने वाले इस car के front के और काफ़ attractive looks के साथ ये कार आती है front में किया का logo black color में grill भूत ही बढ़िया लगता है दोस्तों अब हम बात करने वाले इस car के engine और transmission के बारे में आपको इस car मिलता है 1197 CC 4-cylinder inline 4 wall DOSC smart trim G1.2 petrol engine ये engine प्रोडूस करता है 82 BHP की power और maximum torque of 150 newton meter front wheel drive के साथ ये कार आती है transmission manual 5 ES के साथ मिलता है break oil tank wiper water fill करने की जगा engine oil checker engine oil tank lock on lock के arrangement radiator battery की position इस car के emission standard BS6 phase 2 के नुसर है ideal start stop आपको इस car मिलता है दोस्तों अब हम बात करने वाले most important point safety के बारे में over speed warning के साथ ये कार आती है emergency brake light flashing आपको इस car मिलती है अभी तक ये car end cap tested नहीं है total 6 airbags के साथ ये कार आती है rear middle 3 point seatbelt tire pressure monitoring system seatbelt warning के साथ ये कार आती है engine immobilizer आपको इस car मिलता है central locking with की मिलती है speed sensing door lock और child safety lock के साथ ये कार आती है manual air conditioner आपको इस car मिलता है rear में इस events मिलते है heater के साथ ये कार आती है anti clear mirror manual internal मिलते है parking sensors rear में मिलते है headlight and ignition on का reminder मिलता है exterior में electrically adjustable sunroof proof mounted antenna body colored bumpers मिलते है दोस्तों अब हम बात करने वाले इस car के manufacture warranty के बारे में 3 साल की unlimited kilometers की standard manufacturing warranty आपको इस car मिलती है attractive looks और बड़िया performance के साथ आने वाले ये कार आपको भूत पसंद आएगी आपके पसंद की किया कार खरीने के लिए जरूर विजिट करें थेंक यू फर वाचिंग और स्टेट आपको इंट्रेस्टिंग अपडेट्स दोंट फर्गेट तो लाइक सब्सक्राइब और शेर थेंक यू वह नाइस डे